नमस्कार दोस्तों, गर्मियों का सीजन आ गया है और गर्मियों की शुरुआत में ही टेम्परेचर इतना बढ़ने लग गया है कि दिन को ही किसी काम से बाहर जाने में हमें तो भैया नानी दादी याद आ जाती है। दिन की गर्म हवाएं और धूप जिनकी इम्यूनिटी लो होती है उनके लिए बीमारियों का घर बन जाती हैं। आपने कई लोगों से अक्सर सुना होगा कि हमें गर्मियों की वजह से लू लग गई है। तो आइए आज जानते हैं कि लू यानी कि हीट स्ट्रोक लगने के कारण उनके सिम्टम्स और उससे छुटकारा पाने के लिए घरेलू उपाय क्या होते हैं। लेकिन हाँ, उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिए। दोस्तों आइए अब जानते हैं लू लगने के कारण। तो जब आप अधिक समय तक बाहर धूप में होते हैं तब वो गर्म हवाएं आपके शरीर के संपर्क में आती हैं और आपके शरीर का तापमान बढ़ा देती हैं, और अगर आप उस बीच कम पानी पी रहे हैं तो वो और तेजी से अफेक्ट करता है। जी हाँ, और आप हीट स्ट्रोक के शिकार बन जाते हैं। अक्सर लोगों को काफी समय तक मालूम ही नहीं होता है कि उन्हें लू लग गई है, लेकिन आप ये जान सकते हैं लू के सिम्टम से, जो हमारे हिसाब से हर इंसान को अवश्य पता होना चाहिए। तो अब बात करते हैं उन लक्षणों की जिनके जरिए हमारी बॉडी ये बताती है कि हम हीट स्ट्रोक के शिकार बन गए। लू लगने से सिर में तेजी से दर्द होना, चक्कर आना, सांस लेने में समस्या जैसी कठिन चीजें भी होती हैं। इसके अलावा बॉडी हीट बढ़ने के कारण तेजी से बुखार और वॉमिट आने लगती है। शरीर में गर्मी बढ़ जाने के बाद भी पसीना नहीं निकलता है, जिसकी वजह से और प्रॉब्लम होने लगती है। शुरुआत में आपको इन सिम्टम्स का काफी कम असर दिखेगा, लेकिन अगर आप इन पर सही समय पर ध्यान नहीं देंगे तो वो बढ़ने लगेंगे। अब जानते हैं कुछ ऐसी नॉर्मल सी Home Remedies जो आपको लू को कम करने में मदद करेंगे। देखिए, सबसे पहले इसके लिए अपनी डाइट में ठंडे तरल पेय पदार्थों का अधिक से अधिक सेवन करें। आप घर पर ही आम का पना बनाकर पीजिए। लू से बचने के लिए ये सबसे असरदार घरेलू उपाय है। इसके अलावा आप प्याज को भून लें और इसे एक साधारण प्याज के साथ मिलाकर पीस लें। इस मिश्रण में जीरा पाउडर और मिश्री मिलाकर खाने से भी लू से आराम मिलता है। इसके अलावा रोजाना खाने में कच्चे प्याज का इस्तेमाल कीजिए और आप धनिए पुदीने दोनों की ही तासीर ठंडी होती है तो आप इसको भी खा सकते हैं। लू से बचने के लिए गर्मियों में रोजाना धनिए और पुदीने का जूस बनाकर भी पिएं। सब्जियों का सूप बनाकर रोजाना सेवन करें और शरीर को ठंडा करने के लिए दिन में एक या दो बार नींबू पानी का सेवन जरूर करें। लू में से फायदा पाने के लिए आपको बता दें कि आप ठंडे कपड़े से अपनी बॉडी पर ठंडे पानी की पट्टियां रखें। तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान से घरेलू उपाय जो आप लू को कम करने के लिए कर सकते हैं और आपके लिए मददगार होंगे। और अब बात करते हैं लू से पहले ही बचने के लिए आप कौन-कौन से प्रिवेंशंस ले सकते हैं। तो उसके लिए आप गर्मियों के दिनों में हल्का भोजन करें, पूरी बाह के कपड़े पहने और नंगे पैर बाहर ना निकलें। हल्के रंगों वाले सूती कपड़े पहने, सिंथेटिक कपड़ों को पहनने से बचिए।
गर्मी के दिनों में आप कभी भी खाली पेट घर से बाहर ना निकलें। ज्यादा देर तक धूप में रहना हो तो छाते का इस्तेमाल करें। अधिक मात्रा में पानी पिएं और बाहर जाते समय पानी की बोतल साथ ले जाएं। लू लगने से कुछ लोगों को चक्कर आना और बेहोशी भी हो जाती है। उस समय आप उन्हें डायरेक्टली डॉक्टर के पास ले जाइए और इनमें से आपको कोई भी लक्षण है तो आप जल्द से जल्द इनका घर पर ही उपाय कर दीजिए और हो सके तो बिना काम के गर्मियों में बाहर जाने से बचें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।